9 शहरों और कस्बों के सरकारी स्कूलों के बच्चों ने मुंबई में एलिवेट 2023 में प्रतिभा और नेत्रित्व कोशल का प्रदर्शन किया, सांसद गोपाल शेटी ने दो दिवसिय उठसव का उधगातन किया, जिसमें 9-15 वर्ष की आयू के 700 से अधिक बच्चे शामिल होंगे, मुंबई में एलिवेट 2023 का आयोजन 25-26 फरवरी को बोरीवली पश्चम में वाला साहिब ठाकरे उध्यान में होगा, एलिवेट 2023 का आयोजन एनेबलिंग लीडर्शिप द्वारा किया जाता है, जो एक गैर लाबकारी संगठन है, जिसका उद्देश्य फुटबॉल, संगीत और लेगो बिल्डिंग ब्लॉक्स पर केंद्रित अनूठे कार्यक्रमों का उप्योग करके पूरे भारत में सरकार प्रधि और कम आये वाले स्कूलों में पढ़ने वाले छोटे बच्चों में नेतरित्व कौशल पैदा करना है, अलिवेट बच्चों की क्षमताओं के प्रदर्शन से कहीं अधिक है, यह नेतरित्व का उत्सव है, जहां विविद प्रिष्ठ भूमी के बच्चे प्रदर प्रतिस्पर्धा करने और एक सुरक्षित और सहायक वातावरन में एक दूसरे के साथ जुड़ने के लिए एक साथ आते हैं, एनेबलीड लीडर्शिप के संस्थापक और CEO रवी सोनर ने कहा. झाल झाल हम सब इस वत्त त्वरगिया भाला साथ ठाटरे कीडांगन बोरीवले के 15 एकर के मैदान में हैं, एनेबलीड लीडर्शिप, CEO और फाउंडर रवी सोनर जी हम सब के बीच में हैं, एनेबलीड लीडर्शिप के चेर्मेन रामके जी भी है, पाथ हजार बच्चे इस सहुथा में काम करते हैं और दो दिन का यहाँ पर फुटबॉल का इवेंट चलेगा जिसमें 700 से भी जादा बच्चों ने भाग लिया है और ये पाच राज्यों में से बच्चे आते हैं, पाच राज्यों के बच्चों को इकत्रित करके दो दिन का फुटबॉल का इवेंट यहाँ पर उन्होंने ऑर्गनाईज किया है, मैं मानता हूँ के बहुत बड़ी उतलब्दी है, देश के प्रदान मंत्री कनमान ने स्री नरेदर मोदी जी घेलों इंडिया की जब बात करते हैं, तो किस तरह से देश भर के बच्चे इसमें जुड़े हैं, यह उसका साक्षात दर्शन हम आज यहाँ पर कर पा रहे हैं, मैं बहुत ही प्रसेनता में सुख करता हूँ एक सांशत के नाते, मैंने जो ग्राउन यहाँ पर बनाए उत्तर मुंबई में, उस ग्राउन का उत्योग इस तरह से हो रहा है, और इस ग्राउन की चर्चा आने वाले दिनों में सिर्फ मुंबई महाराश्तम ही नहीं, तो देश के पाच राजियों में भी होगा, और इस प्रकार के कारेकम के माध्यम से, मैं मानता हूँ के बच्चों का मनोबल बढ़ता है, और यह सारे जो बच्चे इन्होंने लाया है, वो मद्दम वर्गी और स्टम एरिया में से बच्चों को पकरकर इन्होंने लाया है, यह बहुत बड़ी बात है से मानता हूँ, इस उमर में बच्चों को फ्रोट्साइट करना, उनके दिलो जिमाज में एक आत्म विश्वास डालना, यह बहुत बड़ी उफलब्दी है, आज के छोटे बच्चे चलके हमारे देश के नेता होंगे, इस प्रकार की भावना वे पर आके और हमारा उदभातन किया और बच्चों को यह स्पोर्ट्स के बारे में बोला, मगर एक चीज जो बहुत महत्व है, कि जो हम एनेबलिंग लीडर्शिप का हमारा जो प्रहतन है कि फुटबॉल खेलेंगे, और जैसे विपल शेटीजी ने बताया कि खेलने से कॉंफिदेंस भी बढ़ता है, पर यह जो जीवन कवशल हैं, जो हम सिखा रहे हैं उनको, अगर वो इन दफ्यूचर जाके जॉब के लिए ढूंडेंगे, और अपने पैरों पे खड़े होंगे, अपने परिवारों को उनकी देखबाल करेंगे, यह बहुत ही अगले दस साल में, हम दस लाख बच्चों के साथ काम करेंगे और यह उनकी परिवर्तर लेकर आएंगे, तो यहां पर दिल्ली से हैं, पूने, हाईदरबाज, चैन्ने, बेंगलूर और काफी रूरल पैतालीस गाओं से आए हैं, साताना के पास में, धारवाड के पास में, कुम्ता के पास में, तो यह शेत्रों में उनका कॉंपिटिशन रहा है, वहां से जीतके यहां पर साथ सो बच्चे आए हैं. जो भी आगे बढ़ने का आउस्वर प्रात होता है, जब रवी जी बात कर रहे थे, सारे स्लम के बच्चे हैं, तो आए मोज को प्रोड़ेक्ट आप वे अस्लम, मैंने अपने जीवन के 55 साल जोपड़पटी में हैकर बिताया है, तो मैं जानता हूं साम्वाने लोगों की वेजना क्या होती है, उनकी समस्या क्या होती है, उनकी आउस्चक्ता क्या होती है, और इस प्रकार का जब इवेंट्स के लोग मेरे पास आते हैं, तो मैं उनको तुरन पहा कहता हूं, और भारतियन्ता पार्टी के सारे कारेकर्टाओं को भी कहता हूं को इनको जितना हो सक बहुना बढ़ जाता है पैदा होता है और यही हमारी देश की खुबसूर्थी है कि हम इनको जानते भी नहीं है पैलचाते भी नहीं है उनके साथ में एक रिष्टा नाता बनाते हैं और यही एक ताकत है देश की